कि नमस्कार दोस्तों पर फिर से आप सभी लोगों का स्वागत है उत्तर परदेश लोग सिवा आयोग के द्वारा आयोजित होने वाले PCS मुख परिच्छा 2021 को टाल दिया गया है क्योंकि कोबिट की स्थिती लगातार जो है बढ़ती हुई जा रही थी ऐसे परिच्छा आप 28 जनवरी के बजाए जो है यह 23 मार्च से आयोजित किया जाएगा यह एक तथ्य जो आप लोगों को अब तक पता चल चुका है लेकिन अब बदले हुए परिच्छ में आपकी रड़नी थी क्या होरी चाहिए जिससे आपकी उरजा उसी रूप में बरकरार रहे जैसा कि लोगों की तयारी लगभग पूरी हो चुकी होगी या यूँ कहा जाए कि उसके 70 प्रतिसत की जो है बहतर तयारी और 30 प्रतिसत की तयारी लगभग लगभग हो गई होगी या कम से कम एक से दो बार आपने उसका अध्य कर लिया होगा लेकिन यहां पर कुछ फैक्ट एंड कुछी प्रदिशार करेंगे जिसिसे आपकी ये त्यारी एक सही दिसामें सकानात्म कुरूप से जो एक 23 मार्श तक बढ़ती रहे आपके पास कोई निरासा नहों कोई विचलन नहों और एक सही तरीके से एक सही रास्ते पर चल करके आपकी तयारी आगे और बढ़ सके वह गुडवत्ता पूंड रंग से आपका इस्टुडी बटीरियर और बहेतर रंग से तयार हो सके तो इसमें सबसे पहली बार यह ध्यार में रखना होगा कि आपको जो सलेबस की 30% भाग की पुना तयारी करनी होगी यह हमने अपने तयारी के साथ साथ जो है कई ऐसे स्टुडेंट जो बर्तमान समय में पिछले दो बरसों से मुख्य परिच्छा में जो है सनलगन है उनके फीड़बैक के आद हरफर यह दिसकर्ष निकाला है कि 25-30% आईसे सलेबस होते हैं जिनकी तयारी या जिन पर वेक्टी की पकड़ बहुत अच्छी नहीं होती है तो आपको इस समय का सदुपियोग इस 30% जो है सलेबस के तयारी में करना है इससे आपकी उर्जा भी भरकरार रहेगी और समय का सदुपियोग होगा और आपका जो तो सबसे पहला काम आपको यह करना है कि उन सभी सेक्षन पर जो की पढ़ाई करने के दौरान आपको लगता था कि इस पर थोड़ी से और वहतर तयारी होनी चाहिए थी लेकिन समय भाव के कारण से नहीं हो पाई तो आप इस बच्ची होई समय का सदुपियोग आपको इस जो है जिसके बहुत ही ब्यवस्थित तरीके से कभी तैयारी नहीं होती है या इस पर अलग से कच्छा कारिकरम भी आयोजित नहीं हो पाते हैं और इसको वेकिती बच्चे टाइम में या कभी नोट से या कभी किताबों से देख करके ही जो है तैयार करता आप को जो है तैयार करने का प्रयास कीजिती निवद में अपनी पकड़ को मघूतत करने का प्रयास कीजिए निवन-पॐल्यूकता के अधार पर किसी बिसे पर 1000-1200 सब्दों में व्यक्ति किये गए जो बिचार होते हैं तो ऐसे इस्तिति में आप इस समय में जो है निवंद के बारे में एक दिन या दो दिन के अल्टराव पर एक एक निवंद के बारे में आप सुच करके कि इस section को बेहतर कर सकते हैं क्योंकि निवन्द एक ऐसा section है जहां पर लोगों को 105 नंबर भी मिलते हैं और यहां पर 65 नंबर भी मिलते हैं यानि कि लगभग इसमें 40 नंबर तक के जो है variation की संभावना रहती है और आप सूचिए 40 नंबर बहुत बड़ अंख होता है और 40 फिल होती जा रहे हैं आप इसी पर भी अच्छे तरीके से बाट करके एकांत में ध्यान केंद्रित करके सोचेंगे तो एक निसकर्ष निकल करके आएगा जैसे कहने का मतलब है कि कोविट के बारे में आप सूचिए तो कोविट के बारे में एक सामान परिचित तो आप रचा करेंगे और उसकी जो ब्याबकता की तरीके से यानि उसका दूस्प्रभा किस तरीके से लोगों में फैला हुआ है राश्टी राष्टी अंतराश्टी एस तर पर किस तरीके से पहल किये जा रहे हैं चाहे वह मद थिशन का मामला हो या विपन करके किक्ष का यूज ह या सरकार की कुछ गाइड लाइन्स हो जिसके आधार पे इस तरीके के पहली किये जा रहे हैं रोकने के लिए जो है और इसमें क्या-क्या समस्याइं आ रही जैसे विकासिल देशों में इंफ्रास्ट्रक्ट्टर डेवलप्मेंट नहीं बेदर डंग से हुआ इसलिए भी समस्याइं हुई है अस्पताल अच्छे तरीके से नहीं थे लोगों को भरती होने में समस्या या इंडिया के कांटेक्स में अगर देखे तो आक्सीजन के सिलिंडर की सबसे बड़ी समस्या थी तो इन सभी चीजों का उलेक करना और अगला सबसे इंपॉर्टन चीज यह है कि आने वाले समय में व्यक्ति के दिंचर्या व्यक्ति के जीवन ही अपन के किन तरीकों को अपनाने किया आओ सकता है जिससे इस तरीके की आ आप दाएं जो है पुना ना आ सके और व्यक्ति जो है एक सरल और सांगी पूर्ण जीवन के साथ जो है खुशाल जीवन जी सके तो यह एक अगला फिगर इसमें जो है पॉइंट्स बनता है और पुना जो है आपने इसकर्श डालेंगे तो इस तरीके से अगर आप किसी भ विक्सित हो जाएगी तो आपको लिखने में कोई समस्या नहीं होगी और इस बिसे पर आपको confidence आएगा तो आप निबंध में जो है इस समय का जो सदुप्योग कर पाएंगे अगला है हिंदी हिंदी एक ऐसा पेपर होता है जिससे आप यह कह सकते हैं कि semi-technical semi-technical कहने का ताथ पर यह कि गणित तो नहीं है लेकिन इसमें काफी कुछ ऐसे प्रश्ण पूछे जाते हैं से section है जहां पर बहुत ही आपको फोस मार्क्स मिलते हैं बहुत ही जो है फोस मार्क्स मिलते हैं अब यह समझे कि इसमें जो है 120 नंबर तक लोगों को फ्राफ्थ होते हैं अगर वह सही तरीके से सही structure से सही हिंदी के नियमों का परियोग करते हुए करें और जिनको खराब मिलता है उन्हें 65 भी मिल जाता है तो अब आप समझे कि यहां 50 से 55 नंबर के जो है लगबाग 50 मार्क्स आप चलिए कि सामानते हैं लोगों को कम मिल जाते हैं वो यहां पहुंचता है और जिनको अच्छे मिलते हैं 120 मैं यह नहीं कह रहा हूं कि आपको 120 मार्क्स ही मिलेंगे लेकिन आप इसे जो है 105 से लेकर करके 110 के बीच में आप अवस्य पहुंचा सकते हैं और मिलने को तो 118 से 20 नंबर भी लोगों को मिले हैं तो आप हिंदी के पेपर पर जो भी से शुरूप से ध्यान दे करके 10 से 15 नंबर आप जरूर बढ़ा सकते हैं तो आपको इस जो है परिछा टलने के बाद अगली बार परिशा सुरू होने के बीच किस समय का रचनात्मक और सिलजनात्मक अस्तरपर परियोग इन सभी टेक्निकल पेपर में जो है करने चाहिए और करने होंगे तो आपको यहां से 40 नंबर की वेरियेशन 50 नंबर की वेरियेशन ऐसा नहीं कि यह फैट है गणिती रूप में बात कई बार ऐसा हुआ है कि उनके रेंक में या पदों की जो प्राप्ति में जो समस्या उत्पन हुई है तो यह सबसे इंपोर्टेंट जो है टाफिक था अगला जो है आपका जी यस का पूर्चन है बहुत बड़ा एरिया है बहुत बड़ा जो है सक्षिन है जहां पहे आपको जीच के चार पेपर अध्यान करना है और इसकी आगर देखा जाहे वैसे तो तो लेबडहारीद है लेकिन सामान्तिया यसाragen लगता आई कि लगता है कि इसा जो कोई से केंद्रित करेंगे तो यह सेक्षन पर आपकी पकड़ मजबूत होगी क्योंकि सबसे ज्यादा माफ्स जो है आपको चीयस के ही केपर से आते हैं और इसमें आपको जो है विभिन पूर्व में हुए प्रशन पत्रों को आप लिखने का प्रयास कीजिए केवल लिखने का प्रय करेंगे तो इससे नए प्रकार की सवालों को किस तरीके से एक दवाव की स्थिति में परिच्छा में दवाव भी होता है तो वहां किस तरीके से आप हल करते हैं और हल करने का एक तरीका आपको मिलेगा जब आप ब्यवहार अपने अध्यन कच्छी में इस तरीके से प्रेक यहां प्रश्ट्र प्रश्ट्र बनाईयीमांदार्य के साथ और तीन घंटे में या अगर आपके जो है ग्रूप है दो चार लोगों का तो आपस में दूसरे के प्रश्ण पत्र को जो है हल करिए एक के द्वारा बनाएगे जो है प्रश्ण पत्र को दूसरा दूसरे के द्वारा पहला तीसरे के द्वारा चवथा चवथे के द्वारा तीसरे इस तरीके से अगर एक दूसरे बढ़ेगा लिखने की टेक्निक भी बढ़ेगी और यह एक ऐसा जो पेपर होता यहां समय की सबसे ज्यादा जो समस्य होती है जीएस में भी जादा लिखना होता है इसलिए यहां पर आप परिच्छा में जैसे प्रश्न पूछे जाते हैं उसी तरीके से प्रश्न पत्र बनाईए और जो है उसका टेस्ट लीजिए एक दूसरे से कांपी का मुल्यांकन कराईए और अपने इस्थिती का परिच्छा में जो है अपने इस्थिती को देखने का प्रयास किजिए कि हम कहां पर इस्टेंड कर रहे हैं तो यह कुछ पॉइंट से जिसको आप बदली में परिश्थिती में परियोग कर पाएंगे अगरा एक और इंपॉर्टेंट जो है फैक्ट है समय का जो है रचनात्मक परियोग समय का रचनात्मक परियोग कतात पर यह है कि आप अपने उत्तर को किस तरीके से आकरसक और विशिष्ट दो चीजी इसमें इंपॉर्टेंट है कि आप अपने उत्तर को जो है अट्रेक्टिव आंड जो है इस्पिसल कैसे बना पाएंगे जिसे कि जो है एक्जामनर अलग की चीजें जैसे कुछ रिपोर्ट पर अपने ध्यान आकरसित कर सकते हैं क्योंकि जो आपके जीएस का पेपर है उसमें सामाज एक समस्याएं भी आ रही है आपके जो है राजनीत के फील्ड से आ रहे है एकनोमिक्स फील्ड से तो यहां पर अलग अलग तरीके के आ सकते हैं अलग अलग जो भी section है उसके बारे में सोची है कि कहां पर कुछ अलग चीजें डााल सकते हैं जिससे आपका उत्तर different हो सकता है डिस तरीके से आपका जो बचा हुए समय है बहुत जादर समय नहीं है क्योंकि अगर आप करनाब्रारम करेंगे तो वह समय का लिए जरूरी है कि इन 5-6 points पर आप definitely जो है काम कीजिए और इस टली हुई जो है परिच्छा के बात जो बचे हुए जो समय का आप सदूपयोग करके अपनी स्थिती को बेहर बना सकते हैं और प्रबल तथा मजबूत दावेदारी के साथ जो परिच्छा में जो है उतर कर आपके पास आत्म विश्वास होगा और जब आत्म विश्वास होगा तो आप अच्छे तरीके से लिखेंगे अच्छे माक्स प्राप्त करेंगे और परिच्छा में अच्छे पज्जु है आपको प्राप्त होगा तो आज के संचिप्त लेक्चर में जो है बस इतना ही मुटिवेशन के साथ मिलेंगे तब तक के लिए नमस्कान।